नमस्कार, आप सभी मित्रों का बहुत बहुत स्वागत है मेरे चैनल में। मैं आचार्य पंकज शास्त्री आपका अपने चैनल में हार्दिक अभिनंदन करता हूं। उपस्थित हूं ज्योतिष सम्मत एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के, और जानकारी का जो आजकल हमारा चर्चा का विषय बना हुआ है वह देवगुरु बृहस्पति को लेकर के बना हुआ है। आप सभी को विदित होगा कि देवगुरु बृहस्पति 20 नवंबर सन 2020 को अपनी राशि परिवर्तन करने वाले हैं। देवगुरु बृहस्पति वर्तमान स्थिति में अपनी मूल त्रिकोण राशि धनु राशि में स्थित है, जबकि यह राशि परिवर्तन करके मकर राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि इनकी नीच राशि है। देवगुरु बृहस्पति हमारे सौरमंडल के सबसे बड़े ग्रह हैं, इसलिए इनको गुरुत्व प्राप्त है। साथ ही सात्विक ग्रह हैं। देवगुरु बृहस्पति तेरह माह के भीतर अपने राशि परिवर्तन करते हैं। तेरह माह तक एक राशि में संचरण कर पुनः राशि परिवर्तन करते हैं। और देवगुरु बृहस्पति सात्विक ग्रह हैं, धनु और मीन राशि के स्वामी हैं। देवगुरु बृहस्पति हमारे जन्म पत्रिका में गुरु, पति सुख, धर्म, अध्यात्म, संतान, पुत्र, विद्या, विवेक, बुद्धि, बड़े भाई और सुवर्णकार, ज्योतिष आदि विद्याओं के कारक ग्रह हैं। साथ ही हमारे शरीर में विशेषकर लीवर, हृदय कोश, पाचन प्रक्रिया और कान इत्यादि के कारक माने जाते हैं। जब भी देवगुरु बृहस्पति शुभ अवस्था में होते हैं तो इनका संपूर्ण सुख हमें मिलता है, लेकिन जब देवगुरु बृहस्पति नीच राशि में होते हैं तो उस भाव से संबंधित समस्याएं हमें देखने को मिलते हैं और उसी का गोचर का फल हम लेकर के उपस्थित है। अभी तक हमने बात की मेष राशि से लेकर के धनु राशि पर्यंत सभी जातकों के, और आज जो हम राशि है, अगली राशि जिस पर हम बात करेंगे वह है मकर राशि। तो मकर राशि के जातकों के लिए कैसा यह राशि परिवर्तन रहने वाला है, इनके लिए कहां पर देवगुरु बृहस्पति की स्थिति होगी और कौन सी इनकी दृष्टियां इनके लिए शुभ रहने वाली हैं, इस बारे में हम चर्चा करेंगे। लेकिन उससे पूर्व मैं आपको बता दूं कि जो यह देवगुरु बृहस्पति का गोचर का फल हमने प्राप्त किया, यह चंद्र कुंडली के माध्यम से निकाला है। तो इसको आप लग्न कुंडली से न देखें बल्कि चंद्र कुंडली से देखें। यदि आपकी जन्म पत्रिका में लग्न चाहे कोई सा भी हो, लेकिन चंद्रमा यदि मकर राशि में स्थित है, अर्थात दस अंक जहां पर लिखा है वहां पर चंद्रमा है, तो निश्चित रूप से आपकी मकर राशि बनेगी और यह शुभाशुभ गोचर आपके लिए है। तो आइए जानते हैं मकर राशि के जातकों के लिए क्या है देवगुरु बृहस्पति की स्थिति। तो देवगुरु बृहस्पति की स्थिति मकर राशि के जातकों के लिए वर्तमान स्थिति में धनु राशि में स्थित है, जबकि अब यह आपके लग्न स्थान पर स्थित आ जाएंगे बीस तारीख के बाद, और लग्न में ही शनि के साथ युति बनाएंगे। देवगुरु बृहस्पति की जो दृष्टियां होती हैं वह पाँच, सात और नौ यह अपने से जहां पर भी बैठे होते हैं पंचम दृष्टि से पंचम भाव को देखेंगे, सप्तम दृष्टि से सप्तम भाव को और नवम दृष्टि से भाग्य स्थान को देखेंगे। ऐसी स्थिति में मकर आ, मकर राशि के जातकों के लिए लग्नस्थ देवगुरु होंगे, नीचस्थ होंगे तो आपके लिए संघर्ष अत्यधिक रहेगा। शारीरिक कष्ट आपको हो सकता है और त्वचा संबंधित व लीवर से संबंधित समस्याएं आपको देखने को मिल सकती हैं। शत्रुत्व ज्यादा हो सकता है, बाहरी शत्रु आपको किसी प्रकार का नुकसान पहुंचा सकते हैं। यदि आप विशेष व्यवसाय इत्यादि में हैं तो व्यवसायिक वर्ग के लिए विशेष सतर्क सावधान आपको अवश्य रहना चाहिए। मकर राशि के जातकों के लिए विशेषकर पारिवारिक कलह भी आपको आपके जीवन में इस पीरियड में देखना पड़ेगा, तो पारिवारिक वैमनस्यता आपको बना करके चलनी होगी। अपनी वाणी को शुद्ध रखिए और किसी भी प्रकार से अपने वचनों के द्वारा किसी भी प्रकार से आप परिवार में किसी को ऐसे अभद्र शब्द न कहें जिससे आप परिवार में किसी भी प्रकार का कलह आपकी वाणी से उत्पन्न हो। यह तो नकारात्मक दृष्टि मकर राशि के जातकों के लिए। अब सकारात्मक क्या होगा? पंचम स्थान पर दृष्टि होगी और पंचम स्थान पर दृष्टि होने से देवगुरु बृहस्पति चूंकि यहाँ के कारक हो जाते हैं, तो ऐसी स्थिति में विद्या इत्यादि गुप्त विद्याओं में आपको सफलताएं मिलेंगी। किसी भी प्रकार से आप कहीं अन्य दूसरे स्थान पर जाना चाहते हैं अपने विद्या से संबंधित किसी भी चीज के लिए, विद्यार्जन के लिए, तो आप निश्चित रूप से निश्चिंत रहिए, आपका यह कार्य अवश्य बनेगा। संतान संबंधित किसी भी प्रकार की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। तो निश्चित रूप से यहाँ ऐसा ऐसी स्थिति बन रही है जो विशेषकर किसी प्रकार से संतान से संबंधित कोई चिंता थी तो उसका निष्पादन होगा। चतुर्थ यानी सप्तम स्थान पर जब चतुर्थ राशि पर देखेंगे देवगुरु बृहस्पति सप्तम स्थान को पूर्णतः यहाँ पे सप्तम दृष्टि से, तो यहाँ व्यवसायिक स्थिति अच्छी होगी और नीच अवस्था में जरूर हैं देवगुरु बृहस्पति, विवाह इत्यादि के कारक ग्रह भी हैं देवगुरु बृहस्पति। तो मकर राशि के जातकों के लिए इस समय स्थिति वैवाहिक जीवन के में स्थिति अच्छी बनी हुई है। यदि आप विवाह योग्य युवक युवतियां हैं तो आपके लिए निश्चित रूप से अच्छी स्थिति है और विवाह के योग आपके बनेंगे। उच्च दृष्टि विवाह स्थान पर होगी, व्यवसाय संबंधित किसी प्रकार की चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, बस बाहरी शत्रुओं से आपको बच करके चलना होगा। भाग्य स्थान पर नवम दृष्टि होगी तो भाग्य के साथ आप धर्म कर्म से जितना जुड़ेंगे उतना आपका भाग्य में निखार आएगा और उतना ही अत्यधिक आप अपने भाग्य को चमकाएंगे। तो धर्म कर्म के कार्य से रत रहिए। विद्या इत्यादि अध्ययन में आपके लिए अच्छी स्थिति बनी हुई है और यदि इस राशि परिवर्तन का आपके ऊपर किसी प्रकार प्रकार का को प्रभाव पड़ता है तो निश्चित रूप से आपको बृहस्पति की शांति अवश्य करवानी चाहिए। अच्छे भाग्य के लिए आपको वीरवार को पीले भोजन का दान करना चाहिए। किसी भी देवालय में किसी भी देवालय में वीरवार को आपको पीले भोजन का दान अवश्य करना चाहिए। तो आपका जीवन मंगलमय हो, यही हम मंगल कामनाएं करते हैं। नमस्कार। जानकारी अच्छी लगे तो सेवर अवश्य करें।